देखिए, स्टबल बर्निंग अपने आप में वैसे तो प्रदूषण के नाते से इसका विचार करें बहुत ही एक गंभीर मामला है और इसमें जैसा सुप्रीम कोर्ट ने एक प्रकार से अपनी जो टिप्पणी की है और ख़ास करके पंजाब सरकार के खिलाफ जो बात कही गई है, उसमें एक बात तो ये स्पष्ट होती है कि पंजाब सरकार इसके ऊपर जितना ध्यान देना चाहिए और जिस प्रकार के मेजर्स उनको अडॉप्ट करने चाहिए वो नहीं कर रहे हैं। उन्होंने साथ में ये भी कहा है कि हरियाणा से सीखना चाहिए। आखिर हरियाणा में हम लोग हर प्रकार की सहायता किसानों को कर रहे हैं, उनको इम्प्लीमेंट्स दे रहे हैं, उनको कैश सहायता भी दे रहे हैं ताकि वो पराली न जलाएँ, और हरियाणा के किसान नहीं जला रहा है। मैं हरियाणा के किसानों का बहुत बहुत धन्यवाद भी प्रकट करता हूँ कि उन्होंने इस बात को समझा है और हमारी इस अपील पर भी उन्होंने काम किया कि धान को कम से कम उगाएं, पानी की भी कमी हमारे यहाँ है, तो इस अपील पर किसानों ने एक प्रकार से अमल किया है और हमारे यहाँ एक लाख एकड़ धान जो है वो पिछले वर्ष में कम बोया गया है। तो ये विषय अगर पंजाब के लोग भी उठाते हैं तो इस पर निश्चित रूप से किसान जो है उनकी जानकारियाँ लेकर के उसको भी मानने के लिए तैयार हो जाएगा। मैंने पहले भी कहा है, आज फिर कह रहा हूँ कि इन विषयों पर राजनीति नहीं करनी चाहिए, वरना ये हमारे जो दिल्ली के मुख्यमंत्री बार बार हर बार जो राजनीतिक तौर के ऊपर इनकी जो स्टेटमेंट्स आती हैं वो उचित नहीं है और इस पर हमको मिल कर के, क्योंकि ये एक ऐसा कॉमन इशू है जो राजनीति से ऊपर उठ करके हमको करना चाहिए, मिल करके इसको ठीक करना चाहिए। और मैं पंजाब सरकार को भी कहूँगा कि हरियाणा सरकार ने जिस प्रकार से किसानों को लाभ दिया है इन चीज़ों का, जिस प्रकार से मैयर अपनाए गए वैसे वो भी अपनाएंगे तो ये प्रदूषण जैसी समस्या समाप्त होगी। और निश्चित रूप से सुप्रीम कोर्ट का भी मैं आभारी हूँ, उनका धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने एकदम स्पष्ट किया है कि अगर पंजाब को सीखना है तो हरियाणा सरकार से कुछ सीखे। देखिए, स्टबल बर्निंग अपने आप में वैसे तो प्रदूषण के नाते से इसका विचार करें बहुत ही एक गंभीर मामला है और इसमें जैसा सुप्रीम कोर्ट ने एक प्रकार से अपनी जो टिप्पणी की है और ख़ास करके पंजाब सरकार के खिलाफ जो बात कही गई है, उसमें एक बात तो ये स्पष्ट होती है कि पंजाब सरकार इसके ऊपर जितना ध्यान देना चाहिए और जिस प्रकार के मेजर्स उनको अडॉप्ट करने चाहिए वो नहीं कर रहे हैं। उन्होंने साथ में ये भी कहा है कि हरियाणा से सीखना चाहिए। आखिर हरियाणा में हम लोग हर प्रकार की सहायता किसानों को कर रहे हैं, उनको इम्प्लीमेंट्स दे रहे हैं, उनको कैश सहायता भी दे रहे हैं ताकि वो पराली न जलाएं, और हरियाणा के किसान नहीं जला रहा है। मैं हरियाणा के किसानों का बहुत बहुत धन्यवाद भी प्रकट करता हूं कि उन्होंने इस बात को समझा है और हमारी इस अपील पर भी उन्होंने काम किया कि धान को कम से कम उगाएं, पानी की भी कमी हमारे यहाँ है, तो इस अपील पर किसानों ने एक प्रकार से अमल किया है और हमारे यहाँ एक लाख एकड़ धान जो है वो पिछले वर्ष में कम बोया गया है। तो ये विषय अगर पंजाब के लोग भी उठाते हैं तो इस पर निश्चित रूप से किसान जो है उनकी जानकारियाँ लेकर के उसको भी मानने के लिए तैयार हो जाएगा। मैंने पहले भी कहा है, आज फिर कह रहा हूँ कि इन विषयों पर राजनीति नहीं करनी चाहिए, वरना ये हमारे जो दिल्ली के मुख्यमंत्री बार बार हर बार जो राजनीतिक तौर के ऊपर इनकी जो स्टेटमेंट्स आती हैं।